राहुल को सात वर्ष की उम्र में भी भिक्खुणी संघ के भीतर जाकर अपनी माता से मिलने का अधिकार नहीं था। उद्घाटन करने के लिए गया तो लोगों ने उसे लहूलुहान कर दिया। तब वह बुद्ध के पास आकर यह बात बताता है तो बुद्ध कहते हैं कि सहन कर, सहन कर अंगुलीमाल, सहन कर। बुद्ध अंगुलीमाल की शिकायत को लेकर राजा प्रसेनजित के पास नहीं गए कि हे राजा प्रसेनजित, आपके राज्य में मेरे भिक्षुओं पर ऐसे अत्याचार हो रहे हैं। यावजीवं पीचे बालो पंडितंग पई रूपासती नसो धम्मंग विजानती दब्बी सुप्रसंग था। मूर्ख व्यक्ति चाहे जीवन भर पंडितों की संगति करे, लेकिन वह सच्चे धर्म को नहीं जान सकता। जैसे कि जो कलछी होती है और वो दाल में डूबी रहती है, लेकिन दाल का जो टेस्ट है, दाल का जो स्वाद है, उसको नहीं जान पाती है। जी आप ये क्या कर रहे हैं? आपने धम्मपद नहीं पढ़ी है, जबकि कुछ देशों में ऐसा नियम है कि जब तक धम्मपद कंठस्थ ना हो जाए तो उस भिक्खु की उपसंपदा नहीं होती है। लेकिन ये भारत का दुर्भाग्य है कि यहाँ पर बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने सन 1956 को यह चिंता जाहिर की थी और इसीलिए संघ की शरण जाने से इनकार कर दिया था। लेकिन संघ को शर्म नहीं है, भिक्षुओं को शर्म नहीं है, भिक्षु को आज भी लाज नहीं है, भिक्षु आज भी अपने ऊपर काम नहीं करते हैं। अरे पूरा धम्मपद आप कंठस्थ नहीं कर सकते, कम से कम धम्मपद को पढ़ तो लो, धम्मपद को अपने जीवन में धारण करने के लिए तो पढ़ लो। आप कम से कम इतना भी कर लेते तो कम से कम अपना जीवन तो बचा पाते। कम से कम आज जो समाज को, आज जो धार्मिक प्रतिष्ठा को जो हानि हो रही है वो तो ना होती बनते। इन चैनलों ने, इस सोशल मीडिया ने जो ये कार्य किया है, इसका मकसद इन दोनों की निजी लाइफ नहीं है। इन दोनों की निजी लाइफ से किसी भी मीडिया चैनल को कोई लेना देना नहीं है। मीडिया चैनल, bahujan मीडिया को तो सिर्फ आपसे लेना देना है कि आपका आचरण कैसा है, कहीं आप समाज को धोखा तो नहीं दे रहे हैं, आप धर्मयुक्त व्यवहार तो कर रहे हैं ना, कहीं ऐसा ना हो कि समाज बहुत दूर तक आपके साथ चले और पता चले कि वहां पर रेत के किले की तरह भर भरा कर गिर गया है। कि चरणचे नादि गच्छे यसेंग सति मतनो एक चर्यंग दलहंग कयर अनथी बाले सहायता। यदि आपको साथ चलने के लिए कोई उचित व्यक्ति, अच्छा व्यक्ति ना मिले तो आप कभी भी मूर्ख व्यक्ति का साथ मत लो। आपने इस बात को जांचा, इस बात को देखा कि आपके साथ विचरण करने वाले कौन लोग हैं। हम नहीं कहेंगे कि उस महिला के साथ आपके क्या संबंध हैं, लेकिन हमने ये देखा है कि आप एक महिला को सामाजिक कार्यों में, धार्मिक कार्यों में अपने साथ लेकर चल रहे हैं, उसको आप हमेशा जो है आगे बढ़ाने का प्रयास कर रहे हैं, ये बहुत अच्छी बात है। लेकिन किसको आप आगे बढ़ाने का प्रयास कर रहे हैं, कभी उसकी जांच की? अब जब उसका चिट्ठा खुल के आ रहा है तो वह कैसी महिला, उसका चरित्र कैसा है, ये सब लोगों के सामने जाहिर हो रहा है।
जय भीम, नमो बुद्धाय। साथियों साथियों सत्य, संयम, अहिंसा और त्याग का दूसरा नाम अगर हम कहें तो वो होता है बौद्ध भिक्षु। जी हाँ साथियों साथियों इस संसार में एक बौद्ध भिक्षु के समानांतर दूसरा अनन्य कोई व्यक्ति नहीं होता जो सत्य पर इतनी अच्छी तरह से प्रतिस्थापित हो, संयम से भरपूर हो, सदैव अहिंसा का पालन करता हो, अहिंसा के लिए संकल्परत हो और अपने हर इच्छा का त्याग करने का सामर्थ्य रखता हो। तो साथियों, आजकल जो विषय चल रहा है बहुत ही गंभीर विषय है। बहुत से लोग यह लांछन लगा रहे हैं मीडिया के ऊपर कि वे सुमित रतन जी की जो छवि है उसको धूमिल करने का कार्य कर रहे हैं। साथियों, ये छवि कौन धूमिल कर रहा है? मैं जय मंगल अठगाथा का एक छंद आपको सुनाता हूं, उसके बाद आप तय करिए कौन सुमित रतन जी की जो छवि है उसको धूमिल करने का कार्य कर रहा है। कत्वान कठ मुदरंग इव गब्बिनिया चिंचाय दुठवचनंग जनकाय मध्ये संतेन सोम विधिना जित्वा मुनिंदो तंग तेजसा भवतु ते जय मंगलानि। यानी कि जब भगवान बुद्ध के ऊपर एक महिला ने जो वह लकड़ी का एक गट्ठर अपने पेट पर बांधकर आई थी और उसने भरी जनसभा में बुद्ध के ऊपर यह लांछन लगाया कि वह गर्भ से है और इस गर्भ के लिए बुद्ध जिम्मेदार हैं। साथियों, इससे बड़ा लांछन तो सुमित रतन जी के ऊपर मैं ये समझता हूं कि नहीं लगा होगा। तब बुद्ध ने क्या किया, कैसी प्रतिक्रिया दी? साथियों, शांति और धैर्य से बुद्ध ने उस चिंचा नाम की महिला का सामना किया और शांत हो गए, बिल्कुल गंभीर हो गए, एक शब्द ना बोले। और जब बोले तो चिंचाए की जो असत्यता थी वह सबके सामने एकदम प्रकट हो गई। भगवान बुद्ध बोले कि हे बहन, ये जो तुम कह रही हो, या तो इसे तुम जानती हो या इसे मैं जानता हूं। साथियों, बुद्ध के शब्दों में इतनी शांति और इतना धैर्य और इतनी करुणा थी, इतने कल्याण की भावना थी चिंचाए के भी प्रति कि चिंचा उस समय स्थिर न रह सकी, वो अस्थिर हो गई और एकाएक उसके पेट पर बंधा हुआ वह लकड़ी का गट्ठर खुलकर वहीं गिर गया।
तो साथियों, जो बुद्ध के संघ में नियमित होते हैं, स्थापित होते हैं, उनको जो बुद्ध का शासन है उसके अंतर्गत अपना जीवन यापन करने की सलाह दी जाती है बुद्ध संघ के अनुसार। अब यहाँ पर सुमित रतन जी ने क्या किया, ये समझने वाली बात है। बहुत से लोग लांछन लगा रहे हैं, बहुत तरह तरह के लांछन लगा रहे हैं। मैं एक एक करके उन लांछनों का जवाब देना चाहूँगा। एक एक लांछन को मैं जो है ग्रुप वाइज लूँगा कि किस तरह के लांछन जो है एक ग्रुप में है, दूसरे तरह के लांछन जो है दूसरे ग्रुप में है। अगर सुमित रतन जी किसी भी बौद्ध भिक्षु संघ से जुड़े हुए होते तो यह मैटर किसी भी मीडिया चैनल पर प्रकाशित नहीं होता, और प्रकाशित हो भी गया होता तो वह संघ मीडिया से डील कर रहा होता, उससे बातचीत कर रहा होता, उससे सच्चाई का पता लगा रहा होता, लेकिन ऐसा नहीं है। इसके विपरीत हुआ क्या? इसके विपरीत ये हुआ कि सुमित रतन जी फेसबुक पर आकर लगातार मीडिया को धमकाने लगे, लगातार उस शिकायतकर्ता को धमकाने लगे, और उसके बाद नीलम जी ने फेसबुक पर उनको जवाब देते हुए यह कहा कि भंते जी, आपको मैत्रीपूर्ण चुनौती है, आप आगे बढ़ें, हम आपके पीछे हैं। ये बिल्कुल धार्मिक आचरण था कि हम अपने से आपके खिलाफ कोई भी ऐसा कदम नहीं उठाएंगे जिसकी जानकारी हमें नहीं है, और यदि आप कोई कदम उठाएंगे तो उसका समुचित जवाब आपको जरूर मिलेगा। आपने परसों दिनांक 21 सितंबर 2021 रात्रि 11 बजे गोमती नगर पुलिस थाना में जाकर, जो कि लखनऊ में है, वहां पर नीलम बौद्ध जी, जो कि NB news 24x7 को चलाने का कार्य करती हैं, बड़ी मेहनत चलाती हैं, और राहुल नागपाल जी, जो कि राहुल 85 नाम से यूट्यूब चैनल चलाते हैं, वो भी बड़ी मेहनत करते हैं, और एडवोकेट प्रदीप अशोक जी के खिलाफ आपने एफआईआर दर्ज करवाने का कार्य किया। इनके साथ ही आपने उस शिकायतकर्ता के खिलाफ भी झूठा केस दर्ज करवाया है। तो सुमित रतन जी, अब आपको जवाब देने का समय आ गया है, इसीलिए मैं यह वीडियो बना रहा हूं। और मेरे इस वीडियो में आपको धार्मिकता के सिवाय कुछ और नजर आए तो कृपया मेरा मार्गदर्शन अपनी फेसबुक आईडी से ही जरूर करना, मैं उस पर गौर करने का प्रयास करूंगा। सबसे पहले साथियों, मैं लेता हूं इस एफआईआर को, और इस एफआईआर में क्या लिखा है वो मैं आपको पढ़कर सुनाता हूं। नकल तहरीर हिंदी वादी टाइपशुदा सेवा में श्रीमान एसीपी महोदय, थाना गोमती नगर, लखनऊ, उत्तर प्रदेश।
बाईस साठ दस विषय व्यक्तिगत सम्मान को क्षति एवं मान हानि का झूठा प्रयास करने के संबंध में महोदय, मैं भन्ते सुमित रतन निवासी P sixty five Nehru enclave Gomti Nagar Lucknow. अब ये जो एड्रेस दे रहे हैं इसका मतलब ये है कि ये गृहस्थ हैं, ये भिक्खु नहीं हैं, क्योंकि इन्होंने जो एड्रेस दिया है ना तो किसी भिक्खु संघ का दिया है जिसका कोई कार्यालय हो, ना ही अपने किसी बुद्ध विहार का इन्होंने एड्रेस दिया है जहां पर ये रह रहे हों या जहां पर इनको जो है पत्राचार किया जा सके। तो साथियों, जो अक्लमंद लोग होते हैं, जो जरा से संकेत में बहुत कुछ समझ लेते हैं, मैंने पहले भी अपना ये वाला वीडियो देखिए आप, इसको जो है हमारे यूट्यूब चैनल पर है, इसमें भंते जी को धार्मिकता के साथ में समझाने का प्रयास किया था। और जो उपासक गण हैं, जो गृहस्थ लोग हैं, जो भिक्षुओं की सेवा में रत रहते हैं, भिक्षु का सम्मान करते हैं, मैंने उनको भी एक मार्गदर्शन देने का प्रयास किया था कि हमें किसी भी व्यक्ति के आचरण से ही बहुत कुछ समझ लेना चाहिए, लेकिन हम नहीं समझ पाते। हम क्योंकि उस परंपरा से आए हैं जहां पर अंधा अनुकरण करने की प्रथा है। हम हिंदू धर्म छोड़कर बौद्ध बने हैं और हिंदू धर्म में अंधा अनुकरण करने की बड़ी भारी परंपरा है, इसीलिए हम भिक्षुओं का आचरण बिल्कुल भी नहीं देखते। तो ये जो गृहस्थ हैं ये साफ जाहिर होता है और अपने आप को भंते कह रहे हैं। बड़ा चिंतनीय विषय है, क्योंकि भंते हमेशा से बुद्ध को ही कहा गया है और भिक्खु संघ में किसी भिक्खु को भंते भी नहीं कहा गया। भंते एक बहुत ही गौरवशाली शब्द है। इसके बाद अभी दो दिन पहले लवकेश जाटव 511 गली नंबर 20 सरस्वती कॉलोनी सेहतपुर फरीदाबाद हरियाणा ने सोशल मीडिया पर एक वीडियो बनाकर हमारी छवि मान सम्मान को क्षति पहुंचाने का कार्य किया है। यह व्यक्ति पहले हमारे यहाँ नौकरी करता था और मुझे नहीं लगता कि भंते जी ने नौकरी पर अपॉइंटमेंट करने का कोई भी प्रमाण पुलिस को दिया होगा, पहली बात। और दूसरी बात कि भंते जी के यहाँ नौकरी करता था, इस बात को हमें समझना चाहिए और हमें समझ में ही नहीं आ रही है कि एक भंते के पास ऐसा कौन सा बिजनेस है जो उनके यहाँ नौकरी करता था। ये संकेत हैं साथियों, मैं समझाने का प्रयास कर रहा हूँ और आप कृपया समझने का प्रयास कीजिए।
एडवांस अग्रिम में रुपए पच्चीस हजार फोन पे द्वारा दिया गया है। अब फोन पे द्वारा पच्चीस हजार रुपया किस पर्पज से दिया है ये प्रमाणित नहीं होता है, जिसका प्रमाण मेरे पास है। यस, जो भी इंटरनेट बैंकिंग ट्रांजैक्शंस होती हैं उसका प्रमाण तो होता ही है, लेकिन उससे ये प्रमाणित नहीं होता है कि किस पर्पज से आपने दिया है। जब तक कि आपके पास कोई एग्रीमेंट, कोई कागज उस प्रकार का ना हो, तब तक आप ये कैसे साबित करेंगे। लेकिन साथियों, क्योंकि उत्तर प्रदेश पुलिस है, कुछ भी कर सकती है, कैसे भी कर सकती है। और अभी आपको मैं बताऊंगा आगे कि और क्या-क्या इसमें कारस्तानियां करी हुई हैं उत्तर प्रदेश पुलिस ने, कितने गंभीर मामला है और ये पुलिस वालों के भी खिलाफ इसमें मुकदमा होना चाहिए और उनसे हर्जाना भी वसूल करना चाहिए। और वह नौकरी छोड़कर भाग गया था। पैसे मांगने पर इस व्यक्ति ने इस तरह का कुकृत्य किया है। अब बताइए, पच्चीस हजार रुपया लेकर भाग गया और पैसा इन्होंने मांगा, तब ये कुकृत्य किया है। और कुकृत्य क्या किया है, वो एक एक एविडेंस दे रहा है। जबकि जो महिला है, जिस दिन वह वीडियो प्रकाशित किया गया उसी दिन भंते जी ने उसका वीडियो बनाया। हमें ऐसा लगता है क्योंकि भंते जी के साथ में ये महिला, महिला रह रही थी और भंते जी ही लगातार अपनी फेसबुक आईडी से उसके वीडियोज़ को प्रकाशित करने का कार्य कर रहे हैं, तो उन्होंने बनाया है। और उसी वक्त वह महिला नीलम जी संपर्क करती है और नीलम जी से बोलती है कि आप मेरा भी वीडियो प्रकाशित कीजिए, और उसने कई चैनलों से वह वीडियो डलवाया। और हम तो तटस्थ थे और नीलम जी कभी भी किसी का पक्षपात नहीं करती हैं, इसीलिए उन्होंने कहा कि ठीक है, सुबह मैं आपका वीडियो डाल दूंगी। और साथियों, सुबह जब उन्होंने यह वीडियो डाला तो उनके पास जितने भी प्रमाण थे, नीलम बौद्ध जी के पास जितने भी प्रमाण थे, उन सबको उस वीडियो में शामिल किया गया। लवकेश का भी थोड़ा सा हिस्सा उसमें दिखाया गया, लवकेश ने जो डॉक्यूमेंट्स दिए वो भी उसमें दिखाए गए और इस महिला का वीडियो भी उसमें डाला गया। क्योंकि हमारे पास जो भी मटेरियल है हम समाज के सामने प्रस्तुत करना चाहते हैं और समाज खुद अपने ज्ञान चक्षुओं के द्वारा इसका निर्णय करे कि क्या सही है और क्या गलत है। तो ये जो बात कह रहे हैं भंते जी, इसमें कुछ भी दम नहीं है, कोई प्रमाण नहीं है इनके पास। लेकिन पुलिस और प्रशासन, जैसा कि हम पहले भी कहते आ रहे हैं कि राजनीति से प्रेरित यह व्यक्ति हैं सुमित रतन जी, और राजनीति में इनकी बहुत बड़ी सांठगांठ है। पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश कुमार जी के साथ में जब फोटो खिंचवाते हैं तो हम समझ सकते हैं कि कहां कहां तक इनकी जान पहचान है। तो उसका उसी प्रभाव का इन्होंने इस्तेमाल किया है और लिहाजा संवैधानिक दायरे में कार्रवाई की जाए। हमारे मान सम्मान को ठेस पहुंचाने वाला वीडियो बिना जांच पड़ताल किए, बिना दोनों पक्षों से बात किए, बिना सोशल मीडिया यूट्यूब चैनल पर वीडियो डालने वालों पर भी उचित कार्रवाई की जाए। YouTube channel NB news 24x7 Neelam Jatav और राहुल लाइव 85 राहुल जाटव एवं फेसबुक आईडी अशोक प्रदीप कुमार जाटव इत्यादि प्रार्थी को न्याय दिया जाए और दोषियों पर कड़ी कार्रवाई की जाए। ये साथियों एफआईआर के कंटेंट्स हैं, तथ्य हैं। अब इसमें एक बात और गौर कीजिए, अगर आपने सोची हो समझी हो तो। सुमित रतन जी ने लवकेश कुमार नाम नहीं लिखा है, लवकेश कुमार जाटव लिखा है। नीलम या नीलम बौद्ध नहीं लिखा है, नीलम जाटव लिखा है। राहुल नहीं लिखा है, राहुल नागपाल भी नहीं लिखा है, राहुल जाटव लिखा है। एडवोकेट प्रदीप कुमार नहीं लिखा है, एडवोकेट प्रदीप कुमार भी नहीं लिखा है, प्रदीप कुमार जाटव लिखा है। अब आपको समझे नहीं समझे? जाटव समुदाय को सीधे तौर पर टारगेट करने की योजना सुमित रतन जी ने बनाई। अब ये जाटव समुदाय को टारगेट क्यों कर रहे हैं? क्योंकि अब ये जो है अपने जो समुदाय है, इनका कुशवाहा समुदाय है, शाक्य समुदाय से आते हैं, तो ये उन लोगों की जो है उन लोगों का फेवर लेने की कोशिश करेंगे, दोनों वर्गों में भिड़ंत कराएंगे, आपसी मनमुटाव कराएंगे। जबकि बहुजन समाज बहुत विकराल समाज है, इसमें सभी जातियां, सभी वर्ग महासमुद्र की तरह समाहित हो जाते हैं। जैसे एक समुद्र में विभिन्न नदियां समाहित हो जाती हैं, उसी प्रकार से बहुजन समाज में सभी जातियां, सभी वर्ग समाहित हो जाते हैं। बहुत बड़ा शब्द है बहुजन समाज। और हम अपने चैनल के माध्यम से हमेशा लोगों को इन वर्गवाद से, जातिवाद से दूर रहने के लिए सलाह देते हैं। लेकिन सुमित रतन जी लगातार वो कार्य कर रहे हैं जो समाज को तोड़ने का कार्य है, समाज जोड़ने का कार्य नहीं है। चलिए अब इनके जो है थोड़े धार्मिकता चेक करते हैं कि एक भिक्खु सत्य, संयम, अहिंसा और त्याग का दूसरा नाम होता है। क्या ऐसा है? अब भन्ते जी ने सारा झूठ लिखवाया है। भन्ते जी के पच्चीस हजार रुपये बोल रहे हैं कि पच्चीस हजार रुपये लेकर उनका नौकर भाग गया है। अब उनके पास उनके पच्चीस हजार कहां से आ गए? जबकि बुद्ध ने तो भिक्षुओं को धन रखने के लिए मनाही की, पांच वस्तु के अलावा वो कुछ दूसरी वस्तु रख नहीं सकते हैं, संग्रह नहीं कर सकते हैं। पच्चीस हजार रुपये कहां से आए? तो सत्य नहीं बोल रहे हैं और झूठ का पुलिंदा मात्र है ये एफआईआर। और इसके बाद चलते हैं, थोड़ी सी और जांच करते हैं। सबसे पहले मैं धम्मपद को लूंगा। धम्मपद से हम प्रकाशित होने का प्रयास करेंगे। धम्मपद से ही हम प्रकाशित होने का प्रयास करेंगे। धम्मपद में लिखा है, कि अकोची मंग अवधि मंग अजीनी मंग अहासी में ये चैतंग उपनयंती वेरंग तेसंग न सम्मति। उसने मुझे गाली दी, उसने मुझे लूट लिया, उसने मुझे हरा दिया। जो व्यक्ति अपने मन के भीतर ऐसी बातों को बनाए रखता है उसका बैर कभी शांत नहीं होता। ये जो धम्मपद में बुद्ध ने गाथा कही है, ये हर किसी व्यक्ति के लिए है, सामान्य जन के लिए भी है। और कोई भी व्यक्ति अपने मन को शांत करना चाहे ऐसी परिस्थितियों में जब किसी ने उसको कुछ ऐसा कह दिया हो जो उसके मन पर घातक सिद्ध हुआ है, तो ऐसे समय में यह गाथा उसका भरपूर साथ देती है और उसको शांत बनाए रखने का कार्य करती है। लेकिन क्योंकि सुमित रतन जी का धर्म से कोई लेना देना नहीं है, धर्म की जानकारी नहीं है, धर्म का आचरण नहीं है, तो उनको क्या लेना देना इस गाथा से? क्या उनको समझ में आएगा? उनको तो तुरंत प्रतिक्रिया करनी है, उनको तुरंत बदले की भावना रखनी है, और बदले की आग में जलने वाला यह व्यक्ति भिक्खु कैसे हो सकता है? दूसरी गाथा में बुद्ध कहते हैं, ना ही वेरेन वेरानी समंतित कुदाचनंग अवेरेन चय समंती ऐस धमो सनंतरो, कि वैर से कभी बैर शांत नहीं होता, अवैर से ही वैर शांत होता है। यानी कि बुद्ध यहां पर मैत्रीपूर्ण भावना करने के लिए संदेश दे रहे हैं कि व्यक्ति को कभी भी वैर नहीं रखना चाहिए, हमेशा मैत्री रखना चाहिए। अगर किन्हीं लोगों ने सुमित रतन जी के खिलाफ कुछ कार्य कर दिया, चाहे वो सही था चाहे वो गलत था, एकदम से बदले की भावना उनके भीतर कैसे आ गई? अगर वे भिक्खु हैं, अगर वे किसी संघ संचालित हैं, अगर वास्तव में उनकी उपसंपदा बिल्कुल लीगलाइज है, बिल्कुल बुद्ध के विनय के अनुसार हुई है, विनय के नियमों के अंतर्गत हुई है, तो उनके भीतर यह बदले की भावना आखिर आ कैसे गई? इसके बाद बुद्ध एक और गाथा में कहते हैं कि शुभानुपस्सिंग विहरंतंग इंद्रियेषु असंबुतंग भोजनमहि चह अमतयुंग कुशीतंग हीन वीर्यंग तंग वे पसहतो मारो वातो रुखंग वैदुबलंग। अर्थात जो भोजन से संयमित नहीं है, अर्थात जो भोजन की मात्रा को नहीं जानता है, कुछ भी खा लेता है, कितना भी खा लेता है, जो अच्छा अच्छा ही देखते फिरता है, जो यह नहीं देखता कि कुछ बुरा भी हो सकता है, जो इंद्रियों से संयमित नहीं है, जो आलसी हो, प्रयत्न विहीन हो, उसको मार वैसे ही गिरा देती है जैसे कि दुर्बल वृक्ष को हवा का झोंका। यही तो हुआ है भन्ते जी आपके साथ कि आपके अंदर संयम नहीं है, प्रयत्न नहीं है, आलसी आप हैं और किसी भी प्रकार से आप जो है संयमित नहीं हैं, उसी का आपको आज भुगतान करना पड़ रहा है कि समाज के भीतर आप उसी तरह से गिर गए हैं जैसे एक हवा के झोंके से एक दुर्बल वृक्ष गिर जाता है। आपके पास धर्म की शक्ति होनी चाहिए थी, धर्म की मर्यादा होनी चाहिए थी, और धर्म की शक्ति से अगर आप मजबूत होते तो आप कैसे टिके रहते, ये बुद्ध ने दूसरी गाथा में कहा है। बुद्ध कहते हैं कि अशुभानुपस्सिंग विहरंतंग इंद्रियेषु सुसंभुतंग भोजनम ही चय मतयुंग सद्धंग आरद वीर्यंग तंग वे न पसति मारो वातो से लंग पबतंग, अर्थात इसके विपरीत जो लोग इंद्रियों से संयमित होते हैं, भोजन की मात्रा को जानते हैं, आलसी नहीं होते हैं, अप्रमादी होते हैं, वे उसी तरह से खड़े रहते हैं जैसे सेल पर्वत। आपको समझना चाहिए सुमित रतन जी, और अगर आप ये समझते, अगर आपने धम्म का आचरण किया होता, धम्म को पढ़ा होता, तो ये जो प्रकरण है आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता था यदि आप सही होते तो। लेकिन आप सही नहीं हैं, इन बातों से यह जग जाहिर हो जाता है। और बुद्ध ने एक जगह और कहा है कि चरंचे नादि गच्छे यसेंग सति मतनो एक चर्यंग दलहंग कयर अनथी बाले सहायता। कि यदि आपको साथ चलने के लिए कोई उचित व्यक्ति, अच्छा व्यक्ति ना मिले तो आप कभी भी मूर्ख व्यक्ति का साथ मत लो। आपने इस बात को जांचा, इस बात को देखा कि आपके साथ विचरण करने वाले कौन लोग हैं। जिस महिला को आप सामाजिक कार्यों के लिए, धार्मिक कार्यों के लिए, हम ये मान लेते हैं, हम क्योंकि जिस बात का प्रमाण नहीं है हम उसके बारे में बिल्कुल भी नहीं कहेंगे। हम नहीं कहेंगे कि उस महिला के साथ आपके क्या संबंध हैं, लेकिन हमने ये देखा है कि आप एक महिला को सामाजिक कार्यों में, धार्मिक कार्यों में अपने साथ लेकर चल रहे हैं, उसको आप हमेशा जो है आगे बढ़ाने का प्रयास कर रहे हैं, ये बहुत अच्छी बात है। लेकिन किसको आप आगे बढ़ाने का प्रयास कर रहे हैं, कभी उसकी जांच की? अब जब उसका चिट्ठा खुल कर आ रहा है तो वह कैसी महिला, उसका चरित्र कैसा है, ये सब लोगों के सामने जाहिर हो रहा है। और जो इन चैनलों ने, इस सोशल मीडिया ने जो ये कार्य किया है, इसका मकसद इन दोनों की निजी लाइफ नहीं है। इन दोनों की निजी लाइफ से किसी भी मीडिया चैनल को कोई लेना देना नहीं है। मीडिया चैनल, बहुजन मीडिया को तो सिर्फ आपसे लेना देना है कि आपका आचरण कैसा है, कहीं आप समाज को धोखा तो नहीं दे रहे हैं, आप धर्मयुक्त व्यवहार तो कर रहे हैं ना, कहीं ऐसा ना हो कि समाज बहुत दूर तक आपके साथ चले और पता चले कि वहां पर रेत के किले की तरह भर भरा कर गिर गया है। इसलिए समाज को चेताने के लिए यह वीडियो डाला गया है और आप उल्टी दिशा में जाने का प्रयास कर रहे हैं, जाइए। इसके बाद बुद्ध यह भी कहते हैं, पुताम अत्थि धनम अत्थि इति वालो विहेति अताही अतनो नत्थि कुतो पुता कुतो धनंग, कि धन मेरा है, पुत्र मेरा है, और यह सोच सोच के वह व्यक्ति, वह मूर्ख व्यक्ति दुख पाता है। और आपके जो एफआईआर है, आपके जो सोशल मीडिया पे कमेंट्स हैं, आपने जो लव केस को व्हाट्सएप मैसेजेस किए हैं, वो सब यही बात कह रहे हैं, हमारा फ्लैट हमारा धन, हमारा फ्लैट हमारा धन। अरे सुमित रतन जी, आप ये क्या कर रहे हैं? आपने धम्मपद नहीं पढ़ी है, जबकि कुछ देशों में ऐसा नियम है कि जब तक धम्मपद कंठस्थ ना हो जाए तो उस भिक्खु की उपसंपदा नहीं होती है। लेकिन ये भारत का दुर्भाग्य है कि यहाँ पर बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने सन 1956 को यह चिंता जाहिर की थी और इसीलिए संघ की शरण जाने से इनकार कर दिया था। लेकिन संघ को शर्म नहीं है, भिक्षुओं को शर्म नहीं है, भिक्षु को आज भी लाज नहीं है, भिक्षु आज भी अपने ऊपर काम नहीं करते हैं। अरे पूरा धम्मपद आप कंठस्थ नहीं कर सकते, कम से कम धम्मपद को पढ़ तो लो, धम्मपद को अपने जीवन में धारण करने के लिए तो पढ़ लो। आप कम से कम इतना भी कर लेते तो कम से कम अपना जीवन तो बचा पाते। कम से कम आज जो समाज को, आज जो धार्मिक प्रतिष्ठा को जो हानि हो रही है वो तो ना होती, लेकिन आपने तो हर मर्यादा की सीमा को लांघ दिया है। क्या करें, कैसे करें, समझ से बाहर बात है। इसके बाद बुद्ध यह भी कहते हैं, याव जीवम पीचे बालो पंडितंग पई रूपासती नसो धम्मंग विजानती दब्बी सुप्रसंग था। यानी कि मूर्ख व्यक्ति चाहे जीवन भर पंडितों की संगति करे, लेकिन वह सच्चे धर्म को नहीं जान सकता। जैसे कि जो कलछी होती है और वो दाल में डूबी रहती है, लेकिन दाल का जो टेस्ट है, दाल का जो स्वाद है, उसको नहीं जान पाती है। आपका यही हाल हुआ है। आप नाना प्रकार के भिक्खु संघ में गए, नाना प्रकार के विद्वान उपासक संघ में भी गए होंगे, विद्वान उपासकों के पास भी आपका जाना हुआ होगा, लेकिन आप पर धर्म उसी तरह से रहा कि धर्म आपको छू भी नहीं सका, जैसे कि कलछी को दाल नहीं छू पाती है, उसका टेस्ट उसको पता नहीं लग पाता है। तो सुमित रतन जी धम्मपद के कुछ पद थे जिनको मैंने आपके लिए प्रकाशित करने का कार्य किया और आपका आज मार्गदर्शन किया है। और ये मार्गदर्शन आपके लिए भविष्य में भी काम करेगा, चाहे आप चीवर में हो या चीवर त्याग दें, क्योंकि आज हमारे पास ऐसा कोई भी भिक्खु संघ नहीं है जो आप पर कार्रवाई कर सके और आपके चीवर को आपसे छीन सके। हो सकता है कि आप बड़ी बेसरबाई के साथ इतने लज्जित होने के बाद भी इस चीवर को आप निरंतर धारण किए रहें, लेकिन इस चीवर में अब उतना महत्व नहीं है। अब लोग आपको देखेंगे, अब लोग आपके चरित्र को देखेंगे। यदि आप यहां से भी सुधर जाएं और बुद्ध की शरण में चले जाएं, धम्म की शरण में चले जाएं, संघ की शरण में चले जाएं, तब भी आपका कुछ कल्याण हो सकता है। आपका उसी प्रकार से कल्याण हो सकता है जिस प्रकार से अंगुलीमाल का कल्याण हुआ था। लेकिन अंगुलीमाल की तरह संयमित होना पड़ेगा। जब वह हत्यारापन छोड़कर समाज में भिक्षाटन करने के लिए गया तो लोगों ने उसे लहूलुहान कर दिया। तब वह बुद्ध के पास आकर यह बात बताता है तो बुद्ध कहते हैं कि सहन कर, सहन कर अंगुलीमाल, सहन कर।
बुद्ध अंगुलीमाल की शिकायत को लेकर राजा प्रसेनदी के पास नहीं गए कि हे राजा प्रसेनदी, आपके राज्य में मेरे भिक्षुओं पर ऐसे अत्याचार हो रहे हैं। जिस प्रकार की आप शासन के पास चले गए, प्रशासन के पास चले गए कि मुझे ऐसा सताया जा रहा है। अरे भाई, आपका जो है इस संसार से कोई लेना देना नहीं है। ये थाना, ये प्रशासन, ये शासन सब सांसारिक है और आप तो संसार को छोड़ चुके हैं। आप संसार के कल्याण के लिए तो हैं, लेकिन संसार में आप विचरण करने के लिए नहीं है, संसार को भोगने के लिए नहीं है, आप संसार में किसी की शिकायत करने के लिए नहीं है। सुमित रतन जी, आपके भीतर किसी भी प्रकार से मुझे धार्मिक आचरण नजर नहीं आता है। और वे भक्तगण भी सुन लें जो सुमित रतन जी के पक्ष में लगातार कमेंट कर रहे हैं, और वे भी सुन लें जो लगातार यह करने का कार्य कर रहे हैं कि इससे बौद्ध धर्म की जो छवि है उसको धूमिल किया जा रहा है। यहां से बौद्ध धर्म की छवि को धूमिल नहीं किया जा रहा। बौद्ध धर्म की छवि जब धूमिल होती है जब समाज ये देखता कि एक बौद्ध भिक्षु का आचरण कैसा है। एक बौद्ध भिक्षु का आचरण हिंदू धर्म के जो सामान्य पंडित पुजारी हैं उनसे भी गया गुजरा है। कम से कम उनको यह आदेश तो है उनके धर्म में कि वे मंदिर में अपने बीवी बच्चों को लेकर रह सकते हैं, वहां बच्चे पैदा कर सकते हैं। एक भिक्षु को तो यह आदेश नहीं है। एक भिक्षु का अपने बीवी बच्चों से कोई मतलब नहीं है, उनसे किसी भी प्रकार का संपर्क नहीं होता। और मैं आपको एक और कहानी सुनाना चाहता हूं, छोटी सी कहानी। जब राहुल यानी कि जो सिद्धार्थ का पुत्र था, और जब बुद्ध बुद्धत्व प्राप्त करने के बाद पहली बार अपने घर गए, तब राहुल माता यशोधरा ने राहुल से कहा कि जा अपने पिता से अपना उत्तराधिकार मांग ले। तो जब राहुल, जिसकी उम्र सात वर्ष थी, अपने पिता के पास गया और उसने अपने पिता यानी बुद्ध से अपना उत्तराधिकार मांगा, तो बुद्ध ने कहा कि हे वत्स, तुम्हारा स्वागत है। जिस धन का मैं स्वामी हूं उस पर तुम्हारा पूर्ण हक है, आओ और इस उत्तराधिकार के स्वामी बन जाओ। और उसी क्षण राहुल भिक्षु संघ में शामिल हो गया। यानी कि उसकी उम्र जब वह भिक्षु संघ में शामिल हुआ तो सात वर्ष थी। और उसी समय भिक्खुनी संघ भी बना और उस समय यशोधरा और महाप्रजापति गौतमी समेत बहुत सारी महिलाओं ने भिक्खुनी संघ में प्रवेश किया। लेकिन साथियों, वहां पर नियम देखिए कि जब राहुल भिक्षु संघ में शामिल हो गया तो वह भिक्खुनी संघ के जो द्वार कक्ष था उसके सामने से गुजरता था, और जब उसको अपनी माता से मिलना होता था तो उसकी माता बाहर द्वार पर आती थी और उससे मिलकर, उसको देखकर माता यशोधरा पुनः भिक्खुनी संघ में वापस चली आती थी और राहुल वहां से वापस होता था। राहुल को सात वर्ष की उम्र में भी भिक्खुनी संघ के भीतर जाकर अपनी माता से मिलने का अधिकार नहीं था।
इतना भारी भरकम संयम बुद्ध ने अपने भिक्खु संघ पर लागू किया हुआ था, जिसका पालन भिक्खु संघ निरंतर कर रहा था। और यह उन्हीं नियमों की देन है कि बुद्ध का धम्म आज हमें मिल पाया। आज तक वह भिक्खु संघ के माध्यम से किसी न किसी रूप में यह धम्म आज भी जीवित है। तो सुमित रतन जी, मैं ये समझता हूं और आपके भक्तगणों को भी मैं ये समझता हूं कि वे बुद्ध के धम्म से कुछ ना कुछ तो प्रकाशित हुए होंगे, कुछ बुद्धि उन्हें मिली होगी, और अगर उन्हें कुछ बुद्धि मिली है तो वे उसी के अनुसार कार्य करें। और आज संकल्प दिवस भी है और मैं यह भिक्खु संघ से और उपासक संघ से जो भी लोग हैं, जो भी बुद्ध के धम्म में शामिल हैं, बुद्ध के धम्म का सम्मान करते हैं, उनसे मैं यह अपील करना चाहता हूं कि आज आप एक संकल्प लें और वह संकल्प केवल शब्दों का उच्चारण मात्र नहीं होना चाहिए, उस संकल्प में आपकी भावना भी शामिल होनी चाहिए। आप संकल्प लें कि आप किसी भी प्रकार के आचरण विहीन चरित्र को स्वीकार नहीं करेंगे, ना आप स्वयं से किसी भी प्रकार का कुकृत्य वाला आचरण करेंगे और ना ही आप किसी और का आचरण सहन करेंगे। यदि आप ऐसा करेंगे तो बुद्ध का धम्म पुनः गरिमामय हो जाएगा, इसकी गरिमा पुनः स्थापित हो जाएगी। और यदि आप ऐसा नहीं करेंगे तो निसंदेह इस धम्म की गरिमा को निरंतर ठेस पहुंचती रहेगी, यह धम्म धूमिल हो जाएगा, खत्म भी हो सकता है। और साथियों, मैं इस वीडियो के माध्यम से एक बात और कहना चाहता हूं, बड़ी गंभीर बात है, समाज के दुख दर्द की बात है। ये जो बहुजन मीडिया है, तो जिन चैनलों पर सुमित रतन जी ने एफआईआर दर्ज कराई है, ये समाज से लेते क्या हैं? सुमित रतन जी से उन्होंने क्या ले लिया? सुमित रतन जी ने इन्हें क्या दे दिया? रात रात जाकर सुमित रतन जी की कवरेज कर रहे हैं जहां पर वो किसान आंदोलन में बैठे थे। जितनी भी उन्होंने वीडियो वायरल की है अपने फेसबुक से, वो सारे उन्होंने अपने चैनल पर दिखाए हैं और आगे बढ़ाने का कार्य किया है। और नीलम जी तो महिला होकर इतना जोखिम उठाती हैं। कभी भी जो समाज की जो बात हो, समाज का जो मिशन मूवमेंट है, उसको बड़ी प्रखरता से रखती हैं। राहुल नागपाल जी, आपने उनको सुना ही है, कितनी दबंगई से, कितने अच्छी तरीके से आपको मार्गदर्शन देने का कार्य करते हैं। लेकिन मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि आप में से कितने लोग हैं जिन्होंने इन चैनलों की आर्थिक सहायता की होगी? ये चैनल कैसे चलते हैं? ये चैनल को चलाने वाले लोग कैसे अपना जीवन यापन करते हैं? इनका भी घर है, इनके भी बीवी बच्चे हैं, ये किस तरीके से अपने बीवी बच्चों, अपने परिवार को पालने का कार्य करते हैं, कैसे उनकी शिक्षा पूरी करते हैं? क्या अभी आपने इस बात पे गौर किया है? क्या उनकी कोई फैक्ट्री लगी हुई है, कोई नौकरी लगी हुई है?
जिनकी नौकरी लगी हुई है, जिनकी फैक्ट्रियां लगी हुई हैं, जिनके पास धन संपत्ति है, क्या उन्होंने कभी इन चैनलों को आर्थिक सहायता देने की पेशकश की है? तो साथियों, मैं आपसे अपेक्षा करता हूं कि ये चैनल जिनके ऊपर एफआईआर दर्ज कराई गई है, ये लोग समाज के लिए सच्चे रूप में कार्य कर रहे हैं। और यदि आपको लगता है कि ये लोग गलत कार्य कर रहे हैं तो आप इनसे संपर्क साधिए, आप सामूहिक रूप से संपर्क साधिए, आप पीसी बुलाइए, यानी कि आप जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाइए, आप वहां पर आप बात रखिए, आपको पूरी छूट है। अगर कोई भी गलत काम हो रहा है, चाहे वो बहुजन मीडिया के द्वारा गलत काम हो रहा है, चाहे वो भिक्षु संघ के माध्यम से गलत काम हो रहा है, चाहे वह उपासक संघ गलत काम कर रहा है, तो उसको रोकना हमारा उद्देश्य होना चाहिए। उस गलत कार्य को वहीं रोक देना चाहिए और उसके बाद सही कार्य स्टार्ट होना चाहिए, शुरू होना चाहिए। हमारा यह प्रयास होना चाहिए, यही हमारा उद्देश्य होना चाहिए, यही हमारा बहुजन समाज का मिशन मूवमेंट है। तो साथियों, मैं उम्मीद करता हूं कि हम इस संकल्प दिवस पर इस प्रकार के संकल्प लें और इस प्रकार के संकल्पों की भावना को अपने अंदर समाहित करें और आगे बढ़ने का प्रयास करें। जय भीम, नमो बुद्धाय साथियों।
मेरा चैनल, आपका चैनल, समाज का चैनल, देश का चैनल NB news 24x7 को आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसकी वीडियो को शेयर करें ताकि हर खबर को मैं आप तक आसानी से पहुंचा सकूं। जय भीम।